नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम ntse की mental ability test की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए बिंदुओं की स्थिति के पाठ को पढ़ेंगे। सबसे पहले इस पूरे वीडियो का हम एक सार देख लेंगे कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। ntse की mental ability test में आपको एक प्रकार के प्रश्नों से का सामना करना पड़ता है जिसमें कि आप जटिल चित्रों को देखकर उससे कुछ निष्कर्ष निकालते हैं। उनमें कुछ आकार होते हैं और उनमें एक बिंदु होता है, तो बिंदु किन आकारों में है, किस स्थिति में है, इस पर आपको आकलन किया जाता है। इनमें दिए गए चित्रों में कुछ आकृतियाँ बनी होती हैं जिसमें कि हमें बिंदुओं की स्थिति में कुछ समानताएँ खोजनी होती है। तो आगे बढ़ते हुए हम सबसे पहले देखेंगे कि हल करने की विधि क्या है। इन प्रश्नों में सबसे पहले हम दिए गए चित्र में ये देखकर लिख लेना होता है एक जगह पर कि बिंदु किन आकारों के अंदर है और किन आकारों के बाहर है। तो ये हम पूरे चित्र को देखेंगे और उसके बाद एक जगह पर लिख लेंगे। इसके बाद हम हर एक विकल्प पर यही काम करेंगे और फिर विकल्प और प्रश्न की आकृति को मिलाकर देखेंगे कि किस कौन सा विकल्प सही है। जैसे इस आकृति में देख सकते हैं कि बिंदु दोनों त्रिभुजों के अंदर है। ये भी एक ऐसी आकृति है जिसमें कि लाल वाला बिंदु दोनों आयतों के बीच में है और दूसरा बिंदु एक वृत्त में और एक आयत के अंदर है। तो सबसे पहले उन प्रश्नों की बात करते हैं जिसमें कि केवल एक ही बिंदु होता है। ये थोड़े से आसान होते हैं। इनका एक उदाहरण लेते हैं और इसके मदद से हम समझेंगे कि किस तरीके से इस हल करने की विधि को हमें सवालों में लगाना है। पहला प्रश्न देखते हैं कि दिए गए चित्र में बिंदु की स्थिति को देखकर दिए गए विकल्पों में से उस आकृति को चुनिए जिसमें बिंदु उन्हीं आकारों में है जैसा इस आकृति में है। तो ये आकृति है। अब इसमें आप देख सकते हैं कि बिंदु एक चौकोर में है, एक वृत्त के अंदर है और बाकी इस त्रिभुज और आयत के अंदर नहीं है।
यही यहाँ पर लिखा हुआ है कि इस चित्र में हम देख सकते हैं कि बिंदु चौकोर और वृत्त के भीतर है और बाकी आकारों के बाहर है। अब हम इसी प्रश्न के विकल्पों को देखेंगे। ये रहे आपके चार विकल्प। अब हम इन्हीं चार विकल्पों में वही काम करेंगे जो हमने प्रश्न में दी गई आकृति के साथ किया था। पहले विकल्प पे देखते हैं तो इसमें हम देख सकते हैं कि बिंदु त्रिभुज और चौकोर के अंदर है। दूसरी आकृति में देखिए तो बिंदु केवल इस त्रिभुज के अंदर है। तीसरी आकृति की ओर बढ़ते हैं, इसमें हम देख सकते हैं कि बिंदु चौकोर और वृत्त के अंदर है। और आखिरी विकल्प पे चलते हैं तो इसमें हम देख सकते हैं कि बिंदु चौकोर और आयत के अंदर है। तो इन इन चारों विकल्पों में हमने देखा कि जैसी स्थिति प्रश्न में दी गई है वैसी स्थिति केवल ग विकल्प में है, अतः उत्तर ग विकल्प है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम उन प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं जो कि पिछले प्रश्न से थोड़े ज्यादा जटिल होते हैं। इनमें एक से अधिक बिंदु होता है। अब हमें इसमें यह पता करना रहता है कि एक से अधिक जितने भी बिंदु हैं वो सभी उसी स्थिति में होना चाहिए जैसे कि प्रश्न की आकृति में है। तो इससे प्रश्न थोड़े से ज्यादा जटिल हो जाते हैं। प्रश्न फिर से वही है कि दिए गए चित्र में बिंदुओं की स्थिति को देखकर दिए गए विकल्पों में से उस आकृति को चुनिए जिसमें सभी बिंदु उन्हीं आकारों में है जैसा कि प्रश्न में दी गई आकृति में है। तो ये रही हमारी आकृति। अब आप इनमें गौर करिए तो इनमें तीन बिंदु हैं। अब एक एक करके तीनों बिंदुओं के बारे में देखते हैं कि वो कौन-कौन से आकार में है। इस बिंदु को देखिए तो ये बिंदु इस वृत्त के अंदर है और इस चौकोर के अंदर है, तो ये बिंदु ये वाला हो गया। दूसरा बिंदु देखते हैं, ये बिंदु इस वृत्त के अंदर है, इस पतले त्रिभुज के अंदर है। अब यहाँ देखिए ये एक पतला त्रिभुज भी है और एक ये मोटा त्रिभुज भी है, तो इन दोनों में हमें अंतर भी करना रहेगा। और ये दूसरा बिंदु इस चौकोर के अंदर भी है, तो ये ये वाला बिंदु हो गया। तीसरा बिंदु ये है जो कि केवल एक आयत के अंदर है।
अब हम विकल्पों की ओर बढ़ते हैं। तो ये रहे आपके चार विकल्प। अब इन चारों विकल्पों के साथ हम वही कार्य करेंगे जो अभी अभी हमने प्रश्न की आकृति के साथ करा था। पहले विकल्प की ओर बढ़ते हैं। तो इसमें ये बिंदु केवल आयत के भीतर है, ये बिंदु केवल चौकोर के भीतर है और ये बिंदु आयत, वृत्त और पतले त्रिभुज के भीतर है। दूसरे विकल्प पर चलते हैं। तो ये बिंदु केवल आयत के भीतर है, ये बिंदु चौकोर, त्रिभुज और वृत्त के भीतर है। और ये आखिरी बिंदु वृत्त और चौकोर के भीतर है। तीसरे विकल्प पर बढ़ते हैं। तो ये बिंदु वृत्त और आयत के भीतर है, ये बिंदु पतले त्रिभुज, मोटे त्रिभुज, वृत्त और चौकोर के भीतर है और ये बिंदु केवल पतले त्रिभुज के भीतर है। चौथे विकल्प को देखते हैं। ये बिंदु केवल पतले त्रिभुज के अंदर है, ये वाला बिंदु केवल चौकोर के भीतर है और ये वाला बिंदु चौकोर और वृत्त के भीतर है। अब इन चारों विकल्पों को हमने देखा तो इसमें हम हमने चारों में ऐसा पाया होगा कि कोई एक बिंदु उसी स्थिति में होगा जैसा कि प्रश्न की स्थिति में था, परंतु ख विकल्प में हम देख सकते हैं कि तीनों जो बिंदु हैं वो उन्हीं स्थितियों में हैं जैसे कि प्रश्न की स्थिति में थे। अतः ख उत्तर सही जवाब है। तो हमने ये दो उदाहरण देखे, इससे काफी कुछ सीखा कि कैसे दी गई आकृतियों का हमें विश्लेषण करना है। तो पाठ के सार में हम एक बार इन्हीं चीजों को फिर से देख लेते हैं। तो इस पाठ में हमने देखा कि बिंदु की स्थिति के प्रश्न को हल करने का तरीका क्या होता है। फिर हमने दो उदाहरण लिए, एक में केवल एक बिंदु था, दूसरे में एक से अधिक बिंदु थे। उन दोनों में मैंने आपको यही सिखाया है कि दी गई आकृति और विकल्पों की आकृति का कैसे विश्लेषण करना होता है और कैसे इन्हें जल्दी करना होता है। ये पूरा का पूरा जो विश्लेषण है वो आपको बहुत कम समय में करना है। तो इस तरीके के प्रश्न अगर आप दोबारा देखेंगे और बार-बार इन्हीं आकृतियों को अपनी नज़र के सामने से ले जाएंगे तो आपको इसको सोचने की आदत होगी और आपकी गति बढ़ेगी। धन्यवाद दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको NTSE mental ability test की श्रृंखला का ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा और इससे आपकी mental ability test की तैयारी में मदद हुई होगी।